है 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 आज आपका यह अल्टर नेटिंग करेंट तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हम कवर कर चुगे थे अगर एक साथ सिरीज में आते हैं एसी सर्किट में तो क्या होता है उसको हमने किया था बाई फेजर डाइग्राम मेथड तो इसी और में आगे बढ़ते हों और अब हम आज करेंगे एसी सर्किट कंटेनिंग एल एंड आर एल और आर आपका आज हम कवर करने वाले हैं एसी सर्किट में अगर सिरीज में एक इंडक्टर हो और एक रजिस्टेंस आपको दे रखा हो सिरीज में और हम उसमें एप्लाइड कर दें एक अल्टरनेटिंग गोल्टेज ठीक है अब मान लीजिए किसी इंस्टेंट इसमें जो करेंट फ्लो कर रहा है वो है आई और उसकी वैल्यू है आपके पास आई नौट साइन ओमेगर टी तो उस इंस्टेंट जो एप्लाइड बोल्टेज है उसका फेज क्या होगा मतलब ये करेंट के साथ साथ बढ़ेगा घटेगा या उससे आगे पीछे मतलब लैग करता है लीड करता है यह बात हमको समझनी है और अगर इन दोनों के फेज में कोई डिफरेंस है तो वो कितना है यह बात भी हम सिखेंगे इसके रावा हम क्या सिखेंगे इसके रावा हम सिखेंगे इसमें जो इंस्टेंट पावर है वो कितनी है एवरेज पावर है वो कितनी इसमें खर्च हो रही है ठीक है तो चलिए वह स्कार्ट करते हैं इसको हम जैसे कि हमने कल आर सी सर्कि से तो इसको हम्होग सोफ करेंगे आपके वह ऑं कि यह यूफ और मेरिक तो आप हमोच सब्सक्राने की स्केश को तो सेम जाएगा यहां जो पॉटेंसिल ड्रॉफ होगा वह आपका हो जाएगा वी-ाय रिया अगर वी-ार और आई का हम फेजर डाड़ाम रहा चाए मतब फेजर आई तो फेजर ओफ आई देखिए तो मुझे पता किसी इंस्टेंट कि अपने एक स्वेस हैं यह जो इनगल है वो ओमेगा टी है कि गारी तो यह वेक्टर ऑफ करेंट कि मैंने कह से फीजर क्या होता है एक रोटेटिंग तो आपका करेंट का तो फेजर वेक्टर आ गया जो अंगल है, वो ओमेगा-T है विद पॉजिटिव एक्स एक्स अब हम जानते हैं जो रजिस्टेंस है उसमें जो बोल्टेस ड्रॉप होता है वह करेंट के साथ-साथ चलता है एसी सर्कुट कंटेनिंग आर उनली में हम यह बात प्रूफ कर चुके हैं जो भी वोल्टेज डॉप एक्रॉस रजिस्टेंस होता है वो करेंट के साथ साथ चलता है मतलब उसका एंगल है पॉस्टिव एक्स एक्स के साथ वह बिलुकुल वही होगा जो करेंट का होता है दोनों सेम फेस्ट में होते हैं तो हम यहां पर इस तरह से बना सकते हैं यह और आपके पास वी आर लॉट वैक्टर व्यांगि वह सूंगी यह और हमने चाहिए तो अगर करेंट का है तो करेंट की मैक्सम वैल्यू इसकी लेंद के बराबर होनी चाहिए थी और अगर यह जानते हैं जो एल है इसमें जो वोल्टेज आता है वो करेंट से 90 डिगरी से आगे के तरफ चलता है तो भाई यह जो आएगा आपके पास यह आजाएगा वी एल और यह 90 डिगरी से आगे रहेगा करेंट से यह तो हो गया आपके पास फेजर डाइग्राम आई नौट वी यार नौट और वी यार नौट को एक साथ हो इस तरह से दिखा सकते हैं अब देखें यहां पर दो वोल्टेज हैं और जो रिजल्टेंट आएगा वह आपका आए पर जो वोल्टेज है उसको एजव वेक्टर क्वारिटी कर रहें आपको यह बात समझने कुछ और नहीं खा समझना तो अगर हम इसको यहां पर अलग से बना कर देखें तो हमें क्या दिखेगा भई कि जगे सोड़ दो इदर कि इसको अगर हम यहां बना कर देखें अलग से तो हमें दिखेगा भई अपने पास एक तो है कि वी एल और एक है आपके पास वी आर यह तो हो गया वी आर नॉट वेक्टर एंड इस वन इस वी एल नॉट वेक्टर और जो इन दोनों का रिजल्टेंट आएगा और बड़ा कर लेते हैं इसको अब इन दोनों का जो रिजल्टेंट आएगा वो क्या हो जाएगा वह अपने पास रिजल्टेंट की ने पीजिए पैरल्लोग्राम तो हम बनाने के आपर पैरल्लेलोग्राम इसके पैरल्ल हमने आसे ड्रॉप करती लाएं इस तरह से और जो रिजल्टेंट आएगा आपके पास को कुछ यह आएगा जी आजाएगा आपका रिजल्टेंट अब आप ध्यान से देखो वी आर नॉट और आइपके पास वी आर नॉट वेक्टर ठीक है इतनी बात तो क्लियर होगा आप आगेए है कि नीट टेज्टर के साथ चलता है और इंडेट र घर आगे चलता है और वह मतन हे ज़ोडा होता है वह उसमें even हैं कुछ लग कंध sell है यह बात आपको मता होनी चाहिए चैसे दिन तो पाइड डिगरी अप ध्यान से देखो वी आर नौट की डिरेक्शन में था आई नौट अगर हम इन दोनों का फेजर बनाते हैं अलग से हम इन दोनों का फेजर बनाए करेंट और नेट इमफ का तो नेट इमफ जो है आपका कुछ वाई एक से इधर आ रहेगा तो मान लीजे यह आपका इस इंस्टेंट यहां पर इमफ है इस नेट इमफ ठीक है उसका फेजर यह आपका आगया मान लीजे और यह वह यह आई नौट वेक्टर और इन दोनों के पीछ एंगल आपने मान रखा है तो और अगर हम यह कहते हैं कि करेंट हमारा आई इस इकोल टू आई नौट साइन ओमेगा टी है यह एंगल आपके पास ओमेगा टी था यहां पर जो इमफ आएगा वह जाए कि उसकी मैक्सम वैल्यू और साइन ओमेगा टी प्लस फाई क्यों वाई जो इसका एंगल बनेगा एक्स एक्स के साथ वहीं साइन के अंदर लिखना होगा यह आपके पास दो बातें आ जाती हैं यहां से हमें साथ देखता है कि जो हमारा इमफ हो किसी एंगल करेंट से आगे चलेगा और यह निकालना पड़ेगा इसमें ठीक है और जो इनोट है यह भी हमें पता करने पड़ेगी वहीं पूप इतनी आएगी समझगे बाद तो यहां पर हम एक तो इनोट पता करेंगे सिर्फ यह दिया था यह हमने निकाल रहा है वाइं प्रेजर डैग्राफ तो अब आप ध्यान से देखो बाद करते हैं यहां से अब ध्यान से देखों तो इनोट का इसक्वाइर आएगा दो वेक्टर्स अगर आपस में नाइल टेगरी बनाते हों उनका रिजल्डन खार रूट तो वी आल नॉट का का स्कॉयर प्लस वी एल नौट इस्क्वाइर वी आर नॉट का स्कॉयर अगर आद देखेंगे तो आई नॉट आई स्कॉयर ब्लस विल तो आई नॉट एक्सेल इस्कॉयर तो यह बात आपको बता वहने जाए कि voltage drop जो R में आता है उसकी maximum value होती है current की maximum value multiply the value of resistance and the maximum voltage drop across inductor will be equal to the current multiplied by inductive reactance inductive reactance किसके को होती है यह आपकी होती है omega multiply L omega is the angular frequency of current and L is the inductor which is connected in series with resistance जहां पर आप ध्यान से देखते हो इसक्वाइर में इसक्वाइर दोनों में से कॉमा ना जाएगा अंदर बचेगा आपका R स्क्वाइर प्लस XL स्क्वाइर समझागी बात भाई तो यहां से आपके सामने इसक्वाइड की value तो आ गई कि इसको एरेस कर देता हूं मैं इस प्रियर की जुरूत नहीं अपने को अपने बना भी लिया होगा आपके सामने आगे कितना इस इगल डू आ जाएगा वही आई नोट और यह हो जाएगा आपके पास रूट आर स्क्वाइर प्लस एक्स एल स्क्वाइर इनोट रूगया ठीक है यह तो आगे आपके पास इनोट की value अब यह तर्म लिखा हुआ है यह एक constant है और इस पूरे को बोलते हैं एफेक्टिव रेजिस्टेंस क्यों अगर हम देखें तो इनोट बाई आई नोट किसके पूल आ जाएगा भी रूट है आगे प्लस क्लिख और भाईया चोओ नैट वोल्टेटास है इपकड़े आपका इफेक्टिव रेजिस्टेंस ऑगें से तुरे मोपले ममी घंट टे artifacts 5 तकेसले देखें से जेखो रूट आहिसको रिकते किस्ते है जय से लिए यहां से हो गया जैसे इसलिकल रूट रूट आहर प्लास एक सब्सचर्व दिख सकते हैं वेसे यह है जा फिर इसको ऐसे भी रिख सकते है प्लस ओमेगा एल रेशुदी बावर है इसे टोरेश्टेंस चल गया पता मैक्सिमम वेल यह में चल गया पता यहां पर आपको पता करना पढ़ेगा तो गलत ना दिए वह चले तो नोट कर दो आपने इसको मैं एलेज कर देता हूं तो पिए ने मिटा दिया उस पिए गए उसका चले कोई बात ने दोबारा बना दूमा में अब देखिए हम बात कर लेते हैं फेज डिफ्रेंस बिट्वीन करेंट एंड वोल्टेज है फेज डिफ्रेंस बिट्वीन एफ एंड आई इसी सर्गेट की बात हो रही है अभी पाम गतम नहीं अभी तो तरी बाते निकालेंगे इसमें यहां पर हमें पता है जो अपना फिगर बन रहा था वह इस तरह से था आपने पास यहां पर तो था एक वी आर नौट वेक्टर और यहां पर था अपने पास कुछ नाइटी कि इन दोनों का जो रिजल्टेंट था वो था अपना एक नौट जी कहता वहीं कि इनौट वेक्टर था और आपको ध्यान हो तो जो मैरे एंगल माना था वो यह माना था पाई तो आपकी वाई एक्सिस ब्लाइक बन रखिया है वो तो यह एक्सिस दी ठीक है है कि तो फाई आपके पास होऊए आपके पास एक ट्रेंगल देखेगा मैं एक है आपके पास यहाँ और एक है आपके पास कुछ तो भी कि इससे नाइन के बनाता हुआ कि लोगिए एक अपने पास यह है और यह नाइन टी बनाते हुए लाइन इस तरह से हैं और फिर आपके पास कि एक नेट देखा रखा है जो कि वहां है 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 ऐसे इस तो अब देखे अगर इसकी लेंध वी स्केलेंद भी ग्याएंगी मैं और यह अपके पास वी बार्ण मतलब भी यह नौट वी ठीक है अब इस ट्राइंगल म्हें यहां पर देखें तो इस जगे पर आइंगल क्या बन रहा हें भई 5 बन रहा है यह अब इस ट्राइंगल में तो देखते हैं तो टैन फाई किसके पर आप आप आएगा पर विल नौ बाई वी आर नौ तो यहां से का जाएगा I naught XL यहां पर आजाएगा R I naught Xl आपका होता है omega L और R तो 105 जो है वो आपका आजाएगा omega L by R तो 5 आपका आजाएगा 10 inverse omega L by R यह face difference आपका आएगा आपको omega question में दिया होगा इंडिक इंडिक आपोशन में दिया होगा आप इजली निकाल पाओगे करेंट और इमेफ जो है उनका फेज डिफेरेंस यह अब इसमें कौन कर रहा है इसमें लीट कर रहा है इंड है इन एलर्र सब्सक्राइब कर लिए अब हम बात कर लेते हैं इसमें आपको एबरेज पावर की किसकी बात कर लिए आपको एबरेज पावर की बात कर लेते हैं और इंस्टेनियस पावर की इंस्टेनियस पावर की पहले बात कर लेते हैं टॉपिक आपका वही चल रहा है कि बद्दा नहीं ठीक है वही इंस्टेनियस पावर इंस्टेनियस पावर जो आएगी तो पावर इंस्टेनियस इस इगल टू हो जाएगा करेंट की इंस्टेनियस और EMF की instantaneous value current की instantaneous value आपने I0 sin omega t मान रखी थी और EMF की मानी है E0 sin omega t plus 5 यह तो मानी है अपने अब देखें क्या हो जाएगा I0 E0 इसे हमने कल गया था 2 से multiply 2 से divide sin omega t sin omega t plus 5 यह अब के पास अब आपको पतावाना चाहिए मैंने कल इसको solve गया था 2 sin a sin b होता है cos a minus b minus cos a plus b अब करदावाना था तो यहां से अगर आप दिखान से देखो तो आपका जो देक्ट क्योंकि ओमेगा एड और आर इंटीनों में से कोई नहीं बते हैं तो फाइव आपका वेरीबन है यह होगी आपकी इंस्टेनियस पावर के लिए फॉम्मुला कि किसी इंस्टेन की वेल्व पूटकर झों इसलुदब निकलाईका दो आपके इसलirrel नुकलाएगा दो अब है अब बात कर लेते हैं मिलेडल की अवं बात करने वाले हैं अब बात करने ौले chain घौड है एन आवरेज़ पावरा की तो आव पर थाले कि पहर पी आपके पास आएगा वह आजाएगा इंटीग्रेशन ओफ पी इंस्टेंटेनियस डीटी वोल अपॉन में डीटी कई वारा हम कर चुके हैं किसी भी वैरेबल के आपको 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 निकालने होती है तो टाइम के इस्पैक में किसी इस्टेंट उसकी वैल्यू क्या है उ आपके थामने रखे हुए इसको मिटा देते हैं तो यह है यहां पुट कर लेते हैं पी आवरेज इंटीग्रेशन ओफ जीरो टुटी आजेगा आपके पास अच्छा ऐसा करते हैं आई नॉट और इनॉट वाइटू को तो बाहर लिग लेते हैं तो कॉंस्टेंट है पूर से टी कोस पाई वहां डीटी का मल्टीप्लाइए दीटी कर लेंगे माइनस इंटीग्रेशन जीरो से टी कोस तू ओमेगा टी प्लस पाई इंटू डीटी होल डिवाइड में आजाएगा जीरो से टी इंटू डीटी क्लियर है बाई अब कॉस पाई तो कॉंस्टेंट है तो आजाएगा अप्ता बाहर अंदर बचेगा जीरो से टी डीटी होल अपॉन में देहें क्या बचेगा पर लें इसका इंटीग्रेशन आएगा स्मोल टी लिमिट आजाएगी जीरो से क्या ड़ल दिया देखिए यहां पर क्या कोस्ट्व ओमेगा टी उड़ल प्लस फाई इंट्व डीटी जीरो से टी अब मैं आपको बता तूं इसकल इंटीग्रेशन आता है कोस्ट एवरेज वयल्यू दिखें ताइम के लियर्यू दिखा रखा है आपको तो कॉस्ट्व ओमेगा टी हो चाहिए कॉस्ट्व मेंगा सब्सक्राइब रहे इस एक रहता है यह कॉस्ट ओर साइघकल और साइन दोनों की तो अगर एबरेज रोगे प्रॉपर लिमिट जिरो से लेकर टू तो आपका अंसर जिरो आना है ठीक है तो ज्यादा मैथमेटिक्स को हमें आपकर कर रहा है थोड़ा इग्णोर तक हमारा टाइम बच जाए कोस्ट ओमेगा टी प्लस फाई इंटू डीटी अगर जीरो से टी लिमिट ध्यान रखे जीरो से योगा तभी जिरो आएक अंसर यह वता है जिरो के बराबर अगर यह आपका जिरो के बराबर है तो उस केस में आपके पास अंसर क्या होचेगा भई आई नॉट इनोट बाइटू यहां पर आपके पास बच जाएक सिर्फ कॉस पाई डीटी का इंटी इंटी रहें तो टी बच जाएगा डिवाइड आपके पास टी बच जाएगा माइनस जीरो तो कि आपके सब्सक्राइब में इस्हेक्ट आपके सब्सक्राइब मैच्जें आपके से आर सी सर्किट से बस वहां पर जो फाइथ वह अलग था उसकी वाइथ गोल था वहां पर टैन इंवर्स बन अपन ओमेगा सिया यहां पर जो फाइगा वह आज आएगा वो आज आएगा फार्क एफ होड़ा साथ अब जैसा कि हम जानते हैं जो आई आरमेस और ई आर अब देखें ध्यान से अब पी एबरेज का जाएगा उस्साब से पी एबरेज आपका जाए अगर्स होगों तो आई नोट इनोट वाइट वाइट नोट बाइट वाइट वाइट के बराबर होते हैं कि और पकॉस कि यह आगी आपके पास खुत पांबला इसमें यह टर्म होता है यह यह लैंट होता है मुद्ध वर्चुल पावर जब भी कोई को थो इसी डिवाइस हिसे हो इसी मीजियंग दिवाइस मतलब तो आपको इसा लगेगा कि पावर यह होनी चाहिए थी क्योंकि डिवाइस आपके दे रही है पर इसमें इक और टर्म है जिसको बोलते हैं और लेता है पावर फेक्टर में तो पावरफेक्टर ताम सही तो अब लेता है कि इसनी सब्सक्राइब बसक्राइब निए ऑच प्रेंगल उसमें यह था यहां पर था है कैसा नाइंटी से जिए इस तरह से यह थी लेंद इन ओर यह था आपके पास वी अल नौट और यह था आपके पास वी आर नौट यहां पर एंगल फाई बना हुआ था तो फेजर डाइग्राम मैंने बनाया था अगर यहां से हम कॉस्पाई निकालते हैं तो जो आपका कॉस्पाई आजाएगा कॉस्पाई कितना जाएगा वैंद अगर यहां से हम ध्यां से देखें तो भी आर नौट अपन में एंव आप लिए अपन मेंगी नौट अगर हम सॉल्प करते यहां पास आजाएगा आई नौट आर ठीक है और यह बोलता है आई नौट इंटु सब्सक्राइब यहां पर आई आपका पावर प्रेक्टर है यह सारी वात थी चुम्हें आपको सिखा दे कि इसके लिए एल आर सर्किट के लिए इसमें जो आपका यहां पर करेंट से आगे चलता है कि आपको पता है आपको बता दिया मैंने आपका का फॉम्डा इस पावर के लिए आपके पास वाण तो सारी बाते मैं आप लग लग वापकर करोएं फेज़ दाइग्राम लेटर से हमने स्वार्म किया है तो वह एश्यां अब बात कर लेंगे इसकी लिए करेंगे एल सी सर्कुट की चलिए एल सी सर्कुट की भी बात कर लेता है एसी सर्कुट कंटेनिंग एल एंड़ सी एल और सी की बात करते हम किसमें एसी को सर्कुट में यहां आपके पास यह कि इंड़्टर एल जहां पर एक हैपिस्ट्रंपने स्ी ले लिया एक एप्लाइड वोल्टेज लगा दिया एसी का जिसका किसी सबसे काम बता है यहां पर वौटेज़ ड्रॉप होगा जिसको को भोलेंगे वी-ल और बाती जो बोल्टेज़ ड्रॉप होगा उसको हम बोलेंगे सब्सक्राइब कर देखें तो हमें पता है किसी इंस्टेट हमने जो करेंट का एंगल मान रखा है पॉस्टिव एकस एकस इसके साथ वह ओमेगा टी मान रखा है तो जो इसका फेजर बनेगा आई नौट वेक्टर तो जो इसकी लेंध होगी वह तो इसकी करेंट की वैड से में में कुछ तो नहीं कहते हैं अब आपको इस बात पता है यहां पर आर्ट वह से लिए और अगे शलता है के साने में जो वोल्тя ड्रॉप होता है उसका प्रिजल मतलब वीजी का प्रिज़ से पीश्जे की ओर सब इस पर से वोल्टेज ड्रॉप एक्रोस इंडक्र मतलब घुर है उसका फिजल90डी आगे की तरफ चलता है तो इस तरह से हो जाएंगे ठीक है यह जाएगा आपके पास वी सी वैक्टर 90 से पीछे और यह जाएगा नाम हो जाएगा वी एल वैक्टर आपके पास दो वैक्टर है अगर वोल्टेश को देखें तो दो वोल्टेश की पेसर मैंने बनाया मतलब उनको वैक्टर पॉम में मैंने रिप्रिजेंट किया तो वह इस बात पर निर्भव करता है कि जो वी एल है वो बड़ा है या जो वी सी है वो बड़ा है अब वो वी एल नॉट कितना होता है वी सी नॉट कितना होता है पहले हम यह बात लिप लेते हैं हम जानते हैं वी एल नॉट तो होता है भाई आई नॉट एक्सेल के बराबर जो क्यों हो जाएगा आई नॉट उमेगा एल के बराबर है एंड अगर हम बात करते हैं गडिक्षी नौट की तो यह आजाएगा आई नौट एक्सी यह होता है आई नौट वण अपोन उमीगा देख सी एट इसके बराबर ताव बनापन ओमेगा सी यह आपका बीसी नौट है यह अब यह बात इस इन दोनों म वेल्यूज क्या है यह आपने फिगर बनाईगे इसके अब जुरूत नहीं भी स्वोटा देते हैं ठीक है आई आपने पहले से मान रखका आई नोट साइन ओमेगा तो उसकेस में जो रिजल्टेंट होगा आपका वो किस डारेक्शन में सोगा वो वियर की डारेक्शन में देखे हमारे पास जो रिजल्टेंट वेक्टर बचेगा वो कुछ इस डारेक्शन में बचेगा यह क्या है आपके पास यह साब यह सी नोट यह क्या है आपके पास यह है आपके पास वी यह नोट यहां पर तो रिजल्टेंट बचेगा वो दिस माइनस दिस तो यहां इतन बच जाएगा यह आपका आजाएगा रिजल्ट है इसको मोलेंगे इनाट वेक्टर अब दो वेक्टर जो कि अपोजिक डिरेक्शन में वो उनकर रिजल्टर कैसे निकलता है यह यह चीज तो आपका आजाएगा यह सिद्धे सिद्धे वी यह नौट माइनस वी सी नौट अब अगर ऐसा है तो यह जाएगा इसका उल्टा भी हो सकता है वह सकता है वी सी नौट पढ़ा हो तो उसकेश में आपके वी सी यह भी आ सकता था इनॉट आपका इनॉट इस इगल टू वी सी नॉट मैंनस वी अलोट उसके से कुछ बड़ा होता इस वी इस बड़ा होता वी अलोट से यह भी कंडिशन पॉसिबल होती है सबस्क्राइब म suppression है था यहां इसे यह भी सोब्सक्राइब करें कि вас इनॉट यहां पर आपके रूड़े व मेर्षद वेलोव कर स्थे लिव फो हम एकस से आब यहां से और हैं मिव तो अगर हम ने लिए है तो एकस मना इस हम सी इस दोinta is अब अगर यहां से आगे देखें तो इनोट डिवाइड कर दिए आइनोट को तो यह बचेगा आपके पास बैंब हम इंपासित को कि क्या गोलता है अलग-अलग सबस्क्राइब होता है वो अलग अलगाता है इन डिप्रेंट सर्किट्स दे इंप्रेंट इस दिप्रेंट देखां वह डिबंड करता है उस कौन सी चीजें लगी हुई है अब इसकी जूरत नहीं इसको देते हैं मिटा इफेक्टिव रेस्टेंस निकाल दिया निकाल दिया आगा हम देखते हैं पाई पाई क्या होता है वाई जो होता है नाव फेस्ट डिफ्रेंस ब्ट्विन करेंट एंड वोल्टेज जो हमारे पास फिंजर था उसमें तो हमने माना था यहां पर आई नौट वेक्टर और हमारे जो इनोट आया है वो बियर डिरेक्शन है अब दर जो इनोट है आपके पास वो कि नाइंटी का एंगल बनाता होते है आपका दोनों की बीच जो एंगल का अंतर हो कितना है नाइटी डिग्री का आगे इस कंडिशन में जब आपका वेर नौट से बड़ा होगा किसे वी सी नौट से उसकेस में यहां आपका नाइंटी से आगे चलेगा है ना है पाइंटी डिग्री अब अगर ट्रेंट आई इस इवल टू आई नौट साइन ओमेगा टी है जो आपका यहां आएगा पाजएगा इनौट साइन ओमेगा अब इसका उल्टा भी तो हो सकता था हो सकता था हो सकता था यह वाली रेनिशन पॉसिवर होती देहें इतो आपका यह रहने माल है ना अब अब अगर हम उल्टा जूम करने यहां पर मानने भाई वी सी बड़ा है वी एल से लेट वी सी लेटर देन वी नौट जो रिजटेंट बचेगा वो उल्टा बचेगा आपको यहां दिखाना पड़ेगा चोड़ा वेक्टर वील की डिरेक्शन में और वी सी आपको दि देता हूं मिठा कि अब तो यह कुछ इस तरह से आता है यह आपके पास वी सी नौट वेक्टर यह आपके पास होता वी एल नौट वेक्टर और जो रिजल्टेंट आता आपके पास हुई यहां आता कुछ वी सी नौट इसको हम बोलते हैं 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 इ लिट अपाइब और प्लेवाता हो जड़ होता है है कि जड़ी चाहिए जड़ आता है जैड़ी से इसे माइनस एक्स एल एज़ एक एक्स एल और तो फेश डिप्रेंश हाता है यहां पर वो इसमें यह मैं पाता है नीचे की तरफ इसमें यह होता फेस्स होता दो 90 पर यहां पर आपका जो एक्विशन बनती वह बनती माइनस की है यहां पर आपकी वी सी और यह बहुत है तो यहां यहां के यह अगे हो सकता है और एधने डिजी पीछे भी हो सकता है अगर आपके सेंखिट कौन सी है है आपके सब्सक्राइब अगर सब्सक्राइब दोनों बातें पॉसिबल होती है तो यहां पर यह बात निक देंगे इन दिस सर्केट करेंट आइधर लीट्स भाई पाइबाई टू और लेट्स भाई पाइबाई टू टू तुदर करेंट और लेट्स भाई पाइबाई टू टू तुदर करेंट ठीक है दोनों बातें यहां पाइबाई टू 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 तुदर करेंट आवर पॉसिवल थी जो मैंने आपको बताते हैं तो हमने तो निकाल दिया फाई पाई तो सिदे नाइंटी आगे इस बात पाई किया तो आगे है तो पीछे दोनी बाते पॉसिवल है यहां पर अगर हम बात कर लेते हैं किसकी इंस्टेंटेनियस पावर कि किसकी बात कर लेते हैं अगर हम यहां पर बात कर लेते हैं इंस्टेंटेनियस पावर हां अ तो हम जानते हैं अब किकिसी इंस्टेंट की वेल्या और किसी इंस्टेंट की वेल्यू होती कि इनका मुल्टिप्लाइए आपका देदेगा इंस्टेंटेनेस पावर अगर हम यहां पर बात करें यह होजाएगा आई नौट साइन ओमेगा टी यह प्लस माइनस नैंटी दोनों ही पॉसिबल है इस आपके पास आजाएगा आई नौट मुल्टिप्लाइए नौट इसमें दो से डिवाइड कर लो और यहां तो से आपको मुल्टिप्लाइए कर लो ठीक और यह आपके पास साइन ओमेगा टी प्लस माइनस नैंटी अब देखें फॉर्म्मला क्या होता है तू साइन एस साइन वी इस इपले आपको बदा था पॉस ए माइनस बी माइनस कॉस ए प्लस बी आता है यह पॉम्मला होता है अगर इस फॉम्मले से अंध्यान से देखें तो में क्या देखेगा आई नॉट ए नॉट बाई टू माइनस करूंगा तो यहां क्या बचेगा भई कॉस प्लस माइनस 90 डिगरी ओमेगा टी से ओमेगा टी कट जाएगा फिर माइनस कॉस टू ओमेगा टी प्लस माइनस 90 ठीक है वह आप ध्यान से देखो अजया आगे आपके पास टी इंस्टेंटेंटेंटेंस क्या वह प्लस को सब्सक्राइब जानते हो जीरो होती है यहां पर जाएगा आई लॉट वाइए इस तरह से दिखें और इस तरह आप यह आपके पर पी इसेंट डेनियस क्लियर वही अब हम बात कर लेते हैं पी एवरेज की तो पी एवरेज आपकी जीरो आजाएगी अपने आपके जीरो कैसे एगी वह देंटो वही पी इसेंट डी टी डिवाड़ेट बाइड डी टी जीरो से टी थम जानते हैं यह आई नॉट इनॉट बाइट टू इंटीग्रेशन जीरो से टी कॉस्ट तू ओमेगा टी प्लस माइनस नाइन टी डी ती कि यहां भी माइनस लगा हो है कोई दीक्त अभी बात नहीं है तो अपने आप जीरो ही होना है कुछ भी कर लोगा इसकी जो एबरेज वैल्यू है कॉस्ट अगर लिनियर फंक्शन है किसका कॉस्ट की पावर बन हो और वो टाइम पे सिदे रिपन करता हो डारेक्री प्रपो क्यों कि अभी मैंने बताया से आपको कोस ओमेगा टी प्लस माइनस कुछ भी दिया हो इसका इंटीग्रेशन जीरो से लेकर टी बराबर आजएगा जीरो आपको सॉल्व करने जो नहीं मैथमेटिकल आप इसली सॉल्व कर सकते हो नॉन मैथमेटिकल जितने बच्चे आसानि और बायो वालों को खास कोई जरुतने समझने की अब सिद्धे आद कर लो इंटीग्रेशन ऑफ कोसं और साइन फॉर्फूल साइकल जीरो आता है ठीक है तो आपके आपके जीरो कि आपकी आपर जीरो तो इस तरह से आपका ही होगी आप पुरा सिस्टम अब हम बात कर लेते देखें इसमें एक नई चीज भी आएगा आपके सामने कि रेजोनेंस कंडिशन क्या होती है रेजोनेंस कंडिशन क्या है इन इस condition effective resistance of circuit will be minimum ठीक है भई will be minimum clear होगी बात अब देखिए जो resistance है वो होता कैसा भई resistance आपको positive होता वो negative तो होता नहीं है तो resistance की minimum value क्या सकती है 0 resistance की value अगर हम देखें आपर z is equal to करिखा हुआ x सर माइनस x c है अब अगर यह दुनों बराबर होगे मालनी चाहिए x c बड़ा है तो negative ऐसे पॉसिबल नहीं है मैंने का था अगर x c बड़ा है तो x c minus xl करना बढ़ेगा आपको यह more होता है तो इहां रखना क्या होता भी more होता है जट की value x c minus xl वी होती हो होती है वो डिपन करता है बड़ा कौन है जो बड़ा है उस में से हमें से चुटा वाला माइनस करना है जट के पास ही होता है तो जट क्या जाएगा यहां पे जट का जीरो है जाएगा हैंस क्या होना चीए एकसल जो है एकसल के बराबर होना चाहिए अगर एकसल आपका यहां से आपके पास एक एंग्यों फ्रेक्वेंसी आएगी जो करेंट है अगर उसकी फ्रेक्वेंसी बराबर होती है तो इस में इस केस में क्या होता है आपका एपक्टिव रेश्टियन्स जीरो आप याता है यानी मिनमाम हो याता यह स्केस में ठीक है इस क्रिक्वेंसी इस कॉल्ट एंगुलर रेजुनेंट फ्रिक्वेंसी ठीक है और अगर निव निकालने तो वन अपॉन टू पाई हो जाएगा निव इगल टू क्या हता है ओमेगा पॉन में टू पाई जो ओमेगा होता है वह होता है तो अगया आजाएगा फ्रिक्वेंसी के लिए यह आजाएगा अगया इने इस दिए करेंट विल्पी मैक्सिमोन तो तो आपके पास जो आपने एपलाई किया है वोल्टेज अगर उसकी फ्रिक्वेंसी इससे मैश कर जाती है तो उस कंडिशन में जो सबसे ज्यादा करेंट लो करता है किसमें हैं यह सब्कूर में होता है मिनिमम यह सारी बात था अपको और दोसरी सब्सक्राइब करें और रेजरेंट कंडिशन क्या थी दोनों सर्किट में तो आपकी सिर्फ किसमें आई है और इसके बार नेच्ट कवर करेंगे वहोगी आपके जी आर सिरीज में यहापका में टोपिक रहेगा और पैरलल में तो नेच्ट बीड़ लेक्शन रहेगा उसमें सारी कंडिशन पढ़ेंगे उसमें फेक्ट क्या है उसमें यहाप कौन आगे पीछे चलेगा और पंब दिशन के रही है और ने को रहें अगर सीरोंगे वालार में जैस्ट की सिर्ण थे क्रिकुले पोरी कंडिशन थी आपकी ब्ले dürfen के ऊंसे हीrehल्य को सटेशन गां 2000 फिका तेसे कम यघं़ भी सुटे । अगर आपके करेंट की और का कैसने मैकिसमन होती है किंग को आपका कैसे सटेंस होता है मिनमम और इस केज में जीव हो आगा है अगर आपको पूरी बाद समझ में आ गई होगी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्शर में LCR circuit in series और LCR circuit in parallel इन दोनों की बाते करेंगे हम next video lecture में प्राज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं next video lecture में